नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver USD की। अभी आपकी स्क्रीन पर ये Silver USD का का चार्ट है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ, और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट रही थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, मतलब फ्राइडे को, तो उसको लेकर हम बात करेंगे और फिर हम बात करेंगे क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल इसमें रह सकते हैं और जिनको देखते हुए हमारा क्या व्यू निकल रहा है Silver में अपसाइड या डाउन साइड को लेकर, हमें किन लेवल्स के बाद इसमें एंट्री लेनी चाहिए या फिर हमें ऑलरेडी एक होल्डिंग रखनी चाहिए Silver में। तो इन सब चीज़ों पर बात करने के लिए आइए हम शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ। देखिए दोस्तों, Silver ने अपनी शुरुआत यहाँ से करी थी। स्टार्टिंग में इसमें कुछ खास मूवमेंट नहीं थी, मार्केट बहुत देर तक थोड़ी सी एक अपसाइड ज़रूर दिखाई थी, पर वहाँ पर सस्टेन नहीं करा और धीरे धीरे इसका जो मोमेंटम था वो एक डाउन साइड की तरफ बनता चला गया और इसने काफ़ी नीचे तक के प्राइसेस को टच करा। 26.70 को भी एक बार ब्रेक कर दिया था और फिर इसमें थोड़ी सी एक अपसाइड हमें देखने को मिली। 27.10 को ऊपर में ब्रेक करा और फिर से एक डाउन साइड हमें देखने को मिली, जहां पर ये अपने लोअर लेवल के थोड़ा सा ही ऊपर आके क्लोज हो गया 26.80 पे। तो इस तरीके का हमें एक मूवमेंट इसमें देख, देखने को मिली। देखिए इसमें एक चीज़ आप नोट कर रहे हैं कि बार बार इसे ऊपर के लेवल पे एक सेलिंग देखने को मिली है। ऊपर में बहुत देर तक इसने यहाँ पर सस्टेन करने की कोशिश करी, पर होल्ड भी रखा, पर मार्केट ने नीचे को एक ब्रेकआउट दे दिया। उसके बाद इसने फिर से कोशिश करी ऊपर में एक ब्रेकआउट दिखाने की, पर वो लेवल इसका जो हाई था वो टूटने में काफ़ी परेशानी से हुई। वहाँ से फिर से एक सेलिंग आ गई और मार्केट लगभग अपने लो के आसपास आके क्लोज हो गया। तो इस तरीके का इसमें एक सिनेरियो हमें देखने को मिला। आइए चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर। दोस्तों यहाँ हम देख रहे हैं कि ये जो पूरा का पूरा एरिया है ये एक काफ़ी अच्छी एक रेजिस्टेंस हमें दिखा रहा है। इसके नीचे ही Silver अपने आप को रोक के रखे हुए है और जैसा कि अभी हम देखेंगे कि मंडे को कहाँ पर ओपनिंग होती है उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा कि हमारा ओपनिंग के टाइम टाइम से ही कोई व्यू बन जाएगा या फिर हमें इवनिंग सेशन का वेट करना चाहिए। क्योंकि जिस तरीके का हमने फ्राइडे को सेशन देखा है, एकदम से कुछ इस तरीके की ओपनिंग शायद ना हो कि हम ओपन होते ही कोई ट्रेड लें। वेट करना चाहिए इवनिंग सेशन से थोड़ा सा पहले तक का, कम से कम एक जो ट्रेंड है वो हमें क्लियर होना शुरू हो जाए, तो उसका हम ज़रूर वेट करेंगे, वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर हम एक चीज़ देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा एक सपोर्ट जोन है, ठीक है, ये पूरा का पूरा एक रेजिस्टेंस जोन है। देखिए सपोर्ट जोन आप देख रहे हैं, ये पूरी की पूरी लाइन यहाँ से इसे बार बार सपोर्ट मिला है और जहाँ पर इसने अपनी क्लोजिंग करी है वो बिल्कुल अपने सपोर्ट के पास है। यहाँ से नीचे अगर Silver का कुछ ऐसा एक ट्रेंड बनता है कि इसके नीचे अगर सस्टेन करती है तो कम से कम इतना ज़रूर एक हमें देखने को मिलेगा कि एक सेलिंग प्रेशर बनना शुरू हो गया है, जो काफ़ी ज़्यादा तेज़ भी रह सकता है। उसका रीज़न ये है कि बार बार Silver ने यहाँ से एक टर्न लिया ऊपर को, नीचे चली गई थी तो ऊपर में ब्रेकआउट आ गया, नीचे इसने अपने आप को होल्ड नहीं रखा, एक कोशिश की थी फिर से ऊपर को जाने की, पर ऊपर भी मार्केट ज़्यादा रुका नहीं, तो एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। रेंज कौन सी है? वो यहाँ पर ये सपोर्ट लेवल हो गया, ये रेजिस्टेंस लेवल हो गया, इसी के बीच में अभी Silver का ट्रेड चल रहा है। सपोर्ट लेवल काफ़ी स्ट्रांग बन चुका है क्योंकि कई बार इसने यहाँ से एक बाउंस दिखाया है, पर अगर ये बाउंस टूटता है और Silver इसके नीचे अपने आप को सस्टेन कर लेती है तो कहीं ना कहीं हम ये चीज़ देखेंगे कि Silver में एक जो सेलिंग है वो काफ़ी तेज़ी से आ सकती है। ठीक है, आइए चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे और समझने की कोशिश करते हैं कि एक घंटे के टाइम फ्रेम पे हमारा किस तरीके का व्यू है। देखिए यहाँ हम देखेंगे कि ये सारा का सारा एक कंसोलिडेशन फेज हमें नज़र आ रहा है, कुछ क्लियर कट नहीं है। मार्केट में जिस तरीके का ट्रेंड चल रहा है, ये पूरा का पूरा एरिया की मैं बात कर रहा हूँ। सपोर्ट एरिया कुछ हमें समझ में आ रहा है, इसके नीचे यहाँ पर, इसके नीचे यहाँ पर, ये थोड़ा सा इसने इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश करी थी, पर एकदम से सडनली एक बाउंस आ गया। यहाँ भी हमने इसी तरीके की चीज़ देखी थी। अभी देखते हैं कि ये लेवल अगर ब्रेक होता है नीचे में तो क्या Silver नीचे के प्राइसेस पे होल्ड कर पाएगी, और अगर होल्ड कर लेती है तो चांसेस ये बनने लग जाएंगे कि Silver का प्राइस और ज़्यादा नीचे को जा सकता है। चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। दोस्तों यहाँ हम देखेंगे कि Silver में यहाँ से एक अपसाइड आई थी, फिर डाउन साइड, उसके बाद ये आप देखेंगे इस तरीके का एक फॉर्मेशन बन रहा है। ठीक है, ये हेड एंड शोल्डर टाइप एक फॉर्मेशन है। ये एक हाई लगा, उसके ऊपर का ये हाई लगा, फिर उसके नीचे का ये हाई लगा, तो ये तीन हाई लगे हैं जिसमें बीच वाला हाई इन दोनों के हाई के ऊपर है। तो ये एक head and shoulder type formation है जो एक रेजिस्टेंस को बताता है, और जब इस तरीके का एक फॉर्मेशन बनता है तो रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रांग होता है। तो इसके नीचे जब तक Silver है तो कहीं ना कहीं ये एक आ, साइन है इस चीज़ का कि सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। जो सेलर्स जो हैं वो इन लेवल्स पे काफ़ी एक्टिव हैं। नीचे के प्राइसेस पे अगर Silver अपने आप को होल्ड कर लेती है तो ऊपर का प्राइस फिर ब्रेक होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अभी ये इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, हमें ये देखना है कि ये वाला प्राइस के नीचे होल्ड होगा या नहीं होगा। ठीक है, आइए थोड़ा सा डेली चार्ट्स पे नज़र मारते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ से ये बाइंग चल रही थी, कंटिन्यू है, ऊपर के प्राइस से नीचे के, फिर एक, फिर उसके बाद से ये सारा का सारा एरिया ये कंसोलिडेशन का है। आप देख रहे हैं कि कितनी छोटी रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। वैसे ये बहुत बड़ी रेंज है, इसमें हमें दो दो हज़ार तक के भी एक डाउन साइड देखने को मिली है, पर छोटी रेंज में इसलिए बता रहा हूँ, इसके कंपैरेटिवली इस रेंज को हम बहुत छोटा कहेंगे। छोटा भी कहना गलत है, इसे हम बहुत छोटा कहेंगे। तो इसमें आ, एक सेलिंग प्रेशर अभी तक बना हुआ है। नीचे को अगर मार्केट आना शुरू करता है तो जो सेलिंग है वो भी काफ़ी स्पीड से आ सकती है। यहाँ तक के लेवल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर इसे एक मेजर सपोर्ट मिल सकता है ट्वेंटी फोर डॉलर के अराउंड। तो वो डिपेंड करेगा कि सेलिंग कब आती है और कितनी स्पीड से आती है। अगर ज़्यादा स्पीड से आती है तो ट्वेंटी फोर डॉलर के अराउंड इसे सपोर्ट मिल सकता है। उसका रीज़न एक तो ये भी है, खैर पहले ही इसे सपोर्ट मिल चुका है, और दूसरा ये है कि इसके नीचे इसका एक और ब्रेकडाउन लेवल है। तो ये दो रीज़न है कि यहाँ पर आकर कहीं पर यहाँ से टर्न करने की कोशिश कर सकती है। और अगर ऐसा होता है तो आ, फिर देखेंगे कि सिल्वर इस पूरे एरिए में ट्रेड करके एक ऊपर की तरफ बाउंस करती है नहीं करती, पर चांसेस उसके कम लग रहे हैं, कुछ ज़्यादा अभी लग नहीं रहे। और ये थोड़ा ज़्यादा आगे का व्यू है, तो जैसा भी रहेगा तब की बात हम तब कर लेंगे। पर फिलहाल ट्वेंटी फोर डॉलर के अराउंड एक सपोर्ट मुझे नज़र आ रहा है और यहाँ इस रेंज में सिल्वर कंसोलिडेट कर रही है। ठीक है, ये दो तीन पॉइंट आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इस टाइम। आइए चलते हैं एक घंटे की तरफ। दोस्तों यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहली चीज़, सिल्वर में अगर इंट्राडे बेसिस पर 27.05 अगर ब्रेक होता है, ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है ये लाइन 27.05, ये अगर ब्रेक होती है तो यहाँ से एक डाउन साइड आती हुई थोड़ी सी थोड़ी सी मुश्किल हो जाएगी। तो 27.05 एक प्राइस लेवल ज़रूर है, पर इसे मैं बहुत इंपॉर्टेंट नहीं मानता इस टाइम, क्योंकि जिस तरीके का एक एक नैरो रेंज में ट्रेड चल रहा है, नीचे पर सपोर्ट मिल रहा है, ऊपर में रेजिस्टेंस मिल रहा है, तो इसे बहुत ज़्यादा मैं स्ट्रॉन्ग नहीं मानता। स्ट्रॉन्ग इससे थोड़ा सा ज़्यादा ये है 27.40, इसके ऊपर अगर सिल्वर अपने आप को होल्ड करती है तो चांसेस ये बन सकते हैं कि थोड़ी सी इसमें स्ट्रेंथ आ सकती है और 27.40 से भी काफ़ी ऊपर तक के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों पर मैं एक चीज़ और क्लियर करना चाहता हूँ कि गोल्ड और सिल्वर में जब तक एक काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ मुझे नज़र नहीं आएगी, मैं बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं दूंगा आपको। मतलब मेरा जो पर्सनल ऑब्जर्वेशन है कि बाइंग में सिर्फ ट्रैप हो सकते हैं अभी इस टाइम कभी भी। सेलिंग प्रेशर है और ख़ास तौर से Silver में, गोल्ड में अभी भी ऐसा नहीं है, ख़ास तौर से Silver में हर टाइम फ्रेम पे, छोटे से लेकर बड़े तक, हर टाइम फ्रेम पे सेलिंग के इंडिकेशन आए हुए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको नोट करके रखना चाहिए। पंद्रह मिनट हो, एक घंटा हो, चार घंटे हो, सिर्फ डेली चार्ट्स को छोड़ के, क्योंकि वहाँ पर मैंने आपको बताया कि ट्वेंटी फोर डॉलर के नीचे एक सपोर्ट एरिया है। गोल्ड में थोड़ा सा इसका अपोजिट है। गोल्ड में डेली चार्ट्स पे सेलिंग के इंडिकेशन आ चुके हैं, पर इंट्राडे में उसमें मिक्स्ड एक बिहेवियर है जिसमें कुछ लेवल्स हैं जो ब्रेक होने हैं। Silver में सारे लेवल ब्रेक हो चुके हैं। डेली चार्ट्स पर ट्वेंटी फोर डॉलर पे काफ़ी नीचे है वो, वहाँ पर हमें एक सपोर्ट मिलता हुआ नज़र आ सकता है। अदरवाइज Silver में जब तक twenty seven point four zero के नीचे Silver ट्रेड कर रही है, आप इसमें सेलिंग की पोजीशन ही बना के रखें जहाँ भी आपको ठीक लगता है। बाकी मंडे की ओपनिंग एक बार हम देखेंगे, उसके बाद हम थोड़ा सा रिव्यू लेंगे इस चीज़ का कि क्या प्राइसेस सही रह सकते हैं हमारे लिए, क्या गलत रह सकते हैं, और हमें किस प्राइस के नीचे हमें सेलिंग करनी है या फिर ऑलरेडी हमें सेल करके चलना चाहिए और फिर उसके लिए क्या स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, ये कुछ चीज़ें हम ज़रूर देखेंगे। तो सबसे पहली चीज़ के twenty seven point four zero और दूसरा लेवल दोस्तों, इससे पहले जो वीडियोस मैंने बनाया, मैंने उनमें बताया आपको जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग इसका रेजिस्टेंस लेवल है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो है ट्वेंटी एट डॉलर। जब तक इसके नीचे है तब तक Silver को रिवर्सल मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये मैं कॉमेक्स की बात कर रहा हूँ, कुछ इसको देखकर MCX पे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, कई लोग MCX पे को देख के कॉमेक्स पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप जिस में ट्रेड करते हैं आप सिर्फ उसी कमोडिटी को आप देखिए। Silver MCX में करते हैं आप MCX का देखिए, Silver USD में करते हैं USD का आप देखिए। तो Silver USD में ट्वेंटी एट डॉलर बहुत मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। इसके नीचे जब तक Silver है, Silver में चांसेस ये हैं कि डाउन साइड में काफ़ी अच्छे लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों और कोई लेवल होगा तो मैं ज़रूर अपडेट करूंगा। फिलहाल यही कुछ लेवल्स है जो मुझे आपके साथ डिस्कस करने थे। आ, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ कौन कौन से लेवल्स मुझे समझ में आ रहे हैं। सबसे पहले 27.05, पर इसे मैं बहुत स्ट्रांगली ना कंसिडर कर रहा हूँ ना मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। उसका रीज़न ये है कि Silver ऑलरेडी इस रेंज में ट्रेड कर रही है, तो ऊपर में सेलिंग नीचे में बाइंग, इसी तरीके का एक ट्रेड चल रहा है। तो इसे हम अगर इग्नोर कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऊपर में लेवल है 27.40, ये अगर ब्रेक होता है तो कहीं ना कहीं ये चीज़ मानी जाएगी कि Silver में एक स्ट्रेंथ आती हुई दिख रही है हमें। और ऊपर में 28 डॉलर, वो अगर ब्रेक होता है ऊपर में तो चांसेस ये बनेंगे कि Silver में एक अपसाइड जो है वो बहुत स्पीड से भी आ सकती है। तो 28 डॉलर के नीचे जब तक है Silver में जैसे जैसे सेलिंग के इंडिकेशन आते रहेंगे वहाँ पर वहाँ पर हम एंटर करेंगे और आ, देखते हैं फिर आगे का व्यू कैसा रहता है। इसको लेकर हम मंडे को एक बार शायद मॉर्निंग में कोशिश कर सकते हैं डिस्कस करने की, या फिर Market Report MCX जो Telegram पर चैनल है वहाँ पर मैं कुछ अपने रिव्यू देख सकता हूँ। तो ये था मेरा Silver USD पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।